नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीरपरीची दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में कुछ एक बहद ही महत्वपून जानकारियों को ले करके जिहां दोस्तों भोजन पकाते समय हम अजवाइन का काफी प्रियोग करते हैं यह बहुत ही लाफकारी होती है इसलिए इसको हम चाह कर भी नजर अंदाज नहीं कर सकते हैं। घरों में तो अजवाइन का खटा मीठा चुन भी बना कर रखा जाता है। जो अक्सर खाने के बाद सेवन में लाया जाता है। इससे हाजमा बेहतर रहता है। तो आईए आज हम जानते हैं अजवाइन के बेनिफिट्स के बारे में जो आपको बहुत सारे फायदे देंगे आईएरवेद के अनुसार अजवाइन पाचक, तीखी, गर्म, कडवी, शुक्राणों के दोशों को दूर करने वाली, विर्यजनक, हाट के लिए हितकारी, कफ को हराने वाली, गरभाशय को उत्तेजना देने वाली, बुखार को दूर करने वाली, उल्टी, पेट के रोग, ज अजवाइन का उपयोग करें, इससे मुटापा भी कम होता है, अजवाइन का शहद के साथ नियमित रूप से सिवन करने से पथरी की समस्या भी दूर होती है, हल्दी की ही तरह अजवाइन भी मधुमी हरोग्यों के लिए बहुत फायदे मंद है, क्योंकि यह फंगल संक्रम से बचाती है, इसके अलावा हम आप सभी को इसके और फायदों के बारे में बताते हैं, सबसे पहले तो इसका फायदा जानते हैं हम कि यह पाचन शक्ति को मजबूत बनाती है, जिहां, बरसात के मौसम में पाचन क्रिया कमजोर पढ़ने पर अजवाइन का सेवन काफी ला कर चून बना लिजे, भोजन के बाद इस चून का सेवन करने से खटी रकार, गैस की समस्या दूर हो जाती है, इसके बाद हम अजवाइन का लाफ जानते हैं, अगर आपको उल्टी हो रही है तो अधिक शराब पी लेने से अगर व्यक्ति को उल्टियां आ रही हैं, तो उस से अजवाइन खिलाना बेहतर होता है, इससे उसको आराम मिलेगा और भूख भी अच्छी तरह से लगेगी, अजवाइन के गुन हैं, गरभावस्था में लाफ दायक, गरभावस्था के दोरान महिलाओं को अजवाइन जरूर खाने चाहिए, क्योंकि इससे न सिर्फ खू अजवाइन के तेल की कुछ एक गुंदे कान में डालने से बहुत आराम मिलता है, अजवाइन बेनिफिट्स दाद में, जिहां, दाद खाज में लाफ दायक, अगर आपके शरीर पर दाने या फिर दाद हो जाए तो अजवाइन को पानी में गाढ़ा पीश कर दिन में दो बार लेप करने से फायदा होता है, घाव और जली हुई जगह पर इस लेप को लगाने से आराम मिलता है और कोई निशान भी नहीं रहता है, अजवाइन का पानी पीने के फायदे गठिया रोगियों के लिए, गठिया के रोगों को अजवाइन के चून की पोटली बना कर स शेकने से रोगी को दर्द में आराम पहुशता है आधा कप अजवाइन के रस में आधी चम्मच पीशी हुई सूखी अदरक और पानी मिलाकर पीजिये इससे गठिया का रोग ठीक हो जाता है अजवाइन वाटर बेनिफिट्स खासी के लिए जिहां अजवाइन के रस में एक चुटकी काला नमक मिलाकर सेवन करने से और उपर से गर्म पानी पी लेने से खासी बंद हो जाती है इसके अलावा ये किल मुहासों को भी दूर भगाने में बहद ही लापकारी साबित होती है दो चम्मच अजवाइन को चार चम्मच दही में पीश कर रात में सोते समय पू अलावा अगर आपके मसूणों में दर्द है तो अजवाइन को भून कर और पीश कर मंजन बना लें इस पाउडर से ब्रश करने से मसूणों के सारे रोग मिट जाते हैं और दर्द भी गायब हो जाता है इसके अलावा अगर आपको खटी डकारे आ रहे हैं तो अजवाइन सेंधानमक, हिंग और सूखे आउले को बराबर मातरा में लेकर अच्छी तरह से पीस कर चोन बना लें इस चोन को एक ग्राम की मातरा में सुबह और शाम शहद के साथ चाटने से खटी ड़कार आना बंध हो जाता है इसके अलावा गुर्दे के लिए भी ये बेहद ही लाफकारी होती है अजवाइन बेनिफिट्स के बात करें तो इसका सबसे अच्छा फायदा किड्नी रोग्यों के लिए है इसमें गुर्ड और पीसी हुई कच्ची अजवाइन बराबर मातरा में मिलाकर एक एक चमच रोजाना चार बार खाएं इससे गुर्दे का दर्द भी ठीक हो जाता है इसके बाद अजवाइन का पानी पीने के फायदे बहुत सारे हैं ये सर्दी से सबसे पहले तो आपको बचाता है देशी अजवाइन पांच ग्राम एक ग्राम गिलोई को रात में 150 एमेल पानी में भिंगो कर सुबह चानने फिर इसमें नमक मिलाकर दिन में तीन बार पिलाने से लाप मिलता है इसके अलवा ये अस्थमा रोग में भी बेहद लापकारी साबित होता है आधा कप अजवाइन के रस में इतना ही पानी मिलाकर सुबह और शाम भोजन के बाद लेने से दमा का रोग नष्ट हो जाता है अजवाइन का उप्योग करके आप मासिक धर्म के दर्द से भी राहत पा सकते हैं मासिक धर्म के समय पीडा होती है तो गुनगुने पानी के साथ अजवाइन लेने से दर्द मिट जाता है मासिक अधिक आते हों गर्मी अधिक हो तो यह प्रियोग ना करें क्योंकि अजवाइन की तासीर गर्म होती है अजवाइन वाटर एसीडिटी से रहत दिलाता है यादि आपको एसीडिटी की समस्या है तो थोड़ा अजवाइन और जीरे को एक साथ भून लें फिर इसे पानी में उबाल कर छान लें इस छने हुए पानी में चीनी मिला कर पिएं इससे आपको एसीडिटी से रहत मिलेगी अजवाइन का पानी आपका वजन कम कर सकता है अजवाइन का पानी पीने से शरीर का मेटाबलिजम बढ़ता है जिसकी वज़से कार्व तथा फैट बर्न होने की प्रक्रिया शुरू हो जाती है जिससे शरीर के वजन में कमी आती है 25 ग्राम अजवाइन लें अजवाइन को एक ग्लास पानी में रात भर के लिए भिंगो कर रख दें और सुबह पानी को छान लें उसके बाद पानी में एक चमच शहद मिक्स करें और सुबह के समय खाली पेट इसको पी लें आपको लाव होगा इसका सेवन पैतालिस दिन के लिए लगातार करें इससे आपको जरूर फायदा मिलेगा इसके बाद हम बताते हैं दोस्तों कि कोई भी औश्रधी हो अगर आप अत्यधिक मातरा में उसका सेवन करते हैं तो वो आपको फायदे की जगह लोस भी दे सकता है तो आईए अब हम जानते हैं अजवाइन के अत्यधिक यूज से क्या-क्या लोस हो सकते हैं या फिर किन बिमारियों में नहीं करना चाहिए अजवाइन का प्रयोग अजवाइन को भोजन मातरा के रूप में एक दिन में 10 ग्राम से अधिक नहीं लेना चाहिए क्योंकि यह आपके लिए सुरक्षित नहीं होता है अजवाइन की अतिरिक्त मातरा दुश प्रभाव पैदा कर सकती है जैसे पेट की गैस, जलन का एहसास, मुम में छाले इत्यादी हो सकते हैं आपको पेट में अलसर, आंतरिक रक्त स्त्राव, अलसरेटिव कुलाइटिस के रोगों में अजवाइन का सेवन नहीं करना चाहिए प्रिग्नेंट महिलाएं भी अजवाइन का सेवन कब्ज और एसीडिटी की समस्या के लिए कर तो सकती हैं लेकिन दिन में दस ग्राम से जादा नहीं, नियमित रूप से अजवाइन का सेवन करें और स्वस्तरे हैं इससे आप बहुत से बिमारियों से बच सकते हैं तो देखा दोस्तों आप सभी ने, आज हम आप सभी के लिए अजवाइन के बेनिफिट से जुड़ी होई जानकारी लेकर के आये थे और साथ ही साथ इसके नुकसान को भी बताना हमारे लिए जरूरी इसलिए होता है ताकि आप सही मातरा में ही इस्तेमाल करें, नहीं तो अधिक मातरा में अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपको फायदे की जगा लोस होने लगेगा दोस्तों तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगली कड़ी में हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और बेहदी महतोपून जानकारीों को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों